तो फाइनली डीआरडीओ की वैकेंसी आ चुकी है। तो जिन कैंडिडेट का बहुत पहले से इंतजार था डीआरडीओ में जाने के लिए, तो उनके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है, आप डीआरडीओ में जा सकते हैं। वैकेंसी आउट हो चुकी है और हाँ, ये वैकेंसी रहने वाली है, आप यहाँ पर देख सकते हो advertisement for the engagement of apprenticeship. तो ये अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी रहने वाली है। तो डीआरडीओ से अप्रेंटिसशिप करने के बहुत बहुत फ़ायदे हैं। तो आप डीआरडीओ से अप्रेंटिस, जिन कैंडिडेट का आईटीआई क्लियर हो चुका है उनके लिए ही बहुत अच्छा मौका है इसमें डीआरडीओ में अप्रेंटिस करने का, और बिना एग्जाम के आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, वो जो बनेगी मेरिट लिस्ट आपकी मार्क्स के आधार पर बनेगी, जितनी आपने मार्क्स गेन की होगी अपनी बोर्ड एग्जाम टेंथ में, उनके अनुसार से आपकी मेरिट लगने वाली है इसमें। तो चलिए हम डिटेल्स में बात करते हैं। और हाँ, इसकी जो बेनिफिट होने वाली है, जो इनकी जो बेनिफिट होती है आफ्टर आपकी जो ट्रेनिंग करने के बाद, तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगी, वो भी डीआरडीओ की तरफ से आपको ट्रेनिंग का एज ए सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा। तो डीआरडीओ जैसे सेप्टम टेन वगैरह अभी अपने लेटेस्ट वैकेंसी देखा होगा, अपने एग्जाम भी शायद दिया होगा तो को पता होगा। उसके बाद सेप्टम नाइन वगैरह में, तो इन जगह वैकेंसीज में आपको बहुत ज़्यादा छूट देखने के लिए मिलता है। आपकी कोटा रिजर्व रहती है तो बहुत सारे इसमें छूट आते रहते हैं। और कई बार इसकी इस तरह की वैकेंसी निकलती है, जैसे कि अप्रेंटिसशिप करने वाले का डायरेक्ट इसमें एंट्री होता है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको लाने होते हैं, बाकी फिफ्टी परसेंट आपकी सर्टिफिकेट वैल्यू पे आपकी मेरिट लग जाती है। तो बहुत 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 सारे फ़ायदे हैं इसमें अप्रेंटिसशिप करने का। तो बहुत सारे कैंडिडेट इसमें कोशिश करते हैं कि अप्रेंटिसशिप हो जाएगी तो आगे बहुत फ़ायदा होगा इसमें। और क्योंकि इस ये इतनी अच्छी ये गवर्नमेंट की है कि आपको सैलरी इतनी ज़बरदस्त देती है, तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट इसमें बार बार ट्राई करते हैं जाने के लिए। तो चलिए हम इनकी डिटेल्स में जानते हैं कि इनकी क्या प्रोसेस होती है, क्या इसमें एज रेलवे के द्वारा ही इसमें मतलब जिस तरह से अदर ब्रांच जो है अप्रेंटिसशिप करवाते हैं उसी तरह से सेम इसमें भी होता है प्रोसेस। क्या आपको क्वार्टर वगैरह सब खाना वगैरह मिलेगा या ना मिलेगा, हम सारी चीज़ों को बात कर रहे हैं। चलिए वीडियो पर लास्ट तक देखें, उसके बाद आप अगर इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई करें। और अप्लाई करने के बाद अगर आपकी परसेंटेज अच्छी खासी है या फिर तो आपकी कोई सोचने की बात नहीं है, अपनी मेरिट लगने वाली है इसमें। सब फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर advertisement for the engagement of apprenticeship. तो अप्रेंटिसशिप की मैंने पहले ही बता दिया था कि अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज रहने वाली है। उसमें हम बात करें कि आपकी जो रहने वाली कितनी ईयर्स की वैकेंसी, ये तो अप्रेंटिसशिप वन ईयर्स की ट्रेनिंग आपकी करवाई जाएगी एज ए डीआरडीओ की तरफ से। उसके बाद हम बात करें कि किन ट्रेड में कितनी वैकेंसीज अभी इसमें खाली है। सब फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर देख सकते हैं वेल्डर, वेल्डर की आपकी तीन सीटें हैं। उसके बाद इसी तरह से और ज़्यादा स्टेनोग्राफर, बहुत सारे डिजिटल फोटोग्राफर वगैरह की काफ़ी ज़्यादा सीटें हैं। उसके बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं जो ज़्यादा कैंडिडेट इसमें होते हैं वो होते हैं इसमें इलेक्ट्रीशियन और फीटर में। तो इनमें आपकी करीब एक और तीन वगैरह इस तरह से आपकी रखी गई है सीटें। बहुत कम सीट है, लेकिन हाँ लेकिन क्या करोगे, इतनी कम सीट आती ही है इसमें। पिछली बार थोड़ी ज़्यादा सीट थी, थोड़ा ज़्यादा देखने के लिए मिला था, लेकिन इसमें काफ़ी कम सीटें रहती है। तो ट्राई करना, अगर आप कोई फॉर्म भरने की फ़ीस नहीं लगने वाला आप ट्राई करो, अगर हो जाता है तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे की बात है। इसके बाद मैकेनिस्ट की बात करें तो छः सीटें हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स की तीन सीटें हैं, इसी तरह से टर्नर की सीटें हैं, उसी तरह से कारपेंटर की सीटें हैं। तो अगर हम बात करें स्टाइपेंड की तो आपको कितनी स्टाइपेंड प्रोवाइड करेगी, तो देखिए यहाँ पे स्टाइपेंड है, ये रहा आपका स्टाइपेंड। तो स्टाइपेंड की बात करें तो अगर आप इन इन ट्रेडों से जा रहे हैं तो आपकी जो स्टाइपेंड प्रोवाइड करेगी वो होगी आपकी seven thousand seven hundred rupees, जो कि एक्ट apprentice के रिगार्डिंग जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है वो हो वो है। इसमें आप खाना पीना जो भी खाओ वगैरह रहो, रूम रेंट वगैरह, उधर से कुछ नहीं मिलने वाला है आपको। उसके बाद हम बात करें कि जो ITI candidate हैं जो इस इन ट्रेडों में जाएंगे, नीचे देख रहे हैं इतनी ट्रेडों में जाएंगे, उनके लिए जो स्टाइपेंड है वो आपकी होगी eight thousand fifty rupees only per month. तो आपने जान लिया हुआ स्टाइपेंड क्या है और उसके बाद आपकी कितनी सीटें किस में है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो देखिए candidate are required to apply through N A P S portal. तो N A P S portal यहाँ पे जाके यहाँ पे आप इनको अप्लाई करेंगे। देखिए उसके बाद apply sorry after applying at above maintain portal candidate are required to send scan copy of all relevant document candidate. जो कि देखिए आप अप्लाई करने के बाद क्या है कि आपकी स्कैन कॉपी अपलोड करनी होगी। वो स्कैन कॉपी कौन-कौन सी हो सकती है, तो आपकी tenth certificate, ITI certificate, marksheet, caste certificate, उसके बाद आईडी प्रूफ और in a single PDF file, है ना। ये आपको सिंगल पीडीएफ में आपको ये भेजनी पड़ेगी। अगर आप नहीं भेजते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, आपकी जो है एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी जाएगी। अगर हम लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट आपकी सत्रह मार्च रखी गई है। तो सत्रह मार्च देखिए इसकी नोटिफिकेशन बहुत सोलह मार्च को ही पब्लिश हुई थी और बहुत कम समय है इसमें, आपको बहुत ही कम समय दिया गया है। तो फटाफट इसको मेरे पास इसकी अवेलेबल हो चुकी थी सोलह को, तो वीडियो मिल रहा है आपको। उसके बाद हम देखिए लास्ट डेट है, तो जिन कैंडिडेट के पास वीडियो पहले देख रहे हैं, जो नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा रखे हैं, उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है क्योंकि उनको इंस्टेंट वीडियो मिल गया होगा। बाकी बात जो कैंडिडेट आप मेरे चैनल पे अभी नए होंगे, सब्सक्राइबर नहीं होंगे, तो उनको ये वीडियो थोड़ा लेट से मिलेगा, तो वो कहीं ना कहीं इनके बेनिफिट्स नहीं ले सकेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन। देखिए एक चीज़ और मैं बता दूँ, अगर आप कैंडिडेट नए देख रहे हैं मेरे वीडियो, तो होता क्या है कि मैं कई सारा कंपनीज जैसे कि हो गया टाटा और अंबानी प्रोजेक्ट और वगैरह कई सारे, जैसे हो गया मुकेश अंबानी की कुछ प्रोजेक्ट पे काम करना होता है, जैसे कि आपकी बहुत सारा हो गया विभाग, जैसे कि आपकी टाटा हो गया, मारुति सुजुकी, बाकी जितनी भी आप कंपनी सोच रहे हो, महिंद्रा वगैरह जो भी, तो इन सारे में कई बार ना पाँच दिन की आती है डेट भरने की फॉर्म, कि इतना डेट से इतना डेट में आप फॉर्म भरेंगे। तो बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं ना कि वो आई करने के बाद भी तीन चार साल ऐसे गंवाते हैं, तो उनको फ़ायदा नहीं मिल पाता है। तो सबसे बड़ी बात क्या है कि जब उनमें अगर मेरे पास जो भी डाटा आता है कंपनी के द्वारा, तो मैं उस पर वीडियो बनाने में तो एक दिन का समय जाता है, क्योंकि बहुत बार टाइम नहीं होने के बाद जैसे एक दिन तो मैं खुद लेट कर देता हूँ, कई बार टाइम मिलने से मैं बना ही भी देता हूँ। तो अगर आप नए होंगे और आप चाह रहे हैं कि इसमें हमको जॉब मिल जाए विद इन दस दिन या पाँच दिन, इस तरह से मैं आपको जॉब मिल जाए, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। सब्सक्राइब करने के बाद इतनी बेनिफिट मिलने वाली है आपको, सबसे बड़ी बात कि जब से ही हम उसमें वीडियो बनाएंगे आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगा। अगर आपको वाकई में जॉब की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा नीड है आपको कि आप कम समय में थोड़ा इनकम कर लें, उसके बाद हम पढ़ाई करें, तो आपके लिए बहुत बेनिफिट रहने वाला है। क्योंकि आप आपके पास अगर पैसे नहीं हैं तो पढ़ाई में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस वजह से तो जिनको कैंडिडेट का ज़रूरत है बहुत ज़्यादा, तो डेफिनेटली है कि इस चैनल के माध्यम से आपको जॉब लगेगी। और बस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें और घंटी दबा लें, ताकि आपको जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आपको क्या होगा कि बहुत सारा फ़ायदा मिलने के देखने के लिए मिलेगा। क्योंकि अब जो वैकेंसी मान लीजिए पाँच पाँच दिन की ही टाइम है, एक दिन तो मेरा चला गया, अगर आपने कहीं से वीडियो देखा भी, पता चला कि ये तो हो गई है ख़त्म इसकी लास्ट डेट, तो आप वहाँ पर चूक जाते हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा यहाँ पे ये होगा आपको। चलिए हम आगे बात करते हैं। Application are received after due date complete are, देखिए एप्लीकेशन प्रॉपर तरीके से आपकी होनी चाहिए सही से, नहीं तो आपकी अन्यथा रिजेक्ट कर दी जाएगी। इसके बाद हम आगे बात करते हैं। तो आगे आपकी वही सब है कि आपकी जो DRDO वगैरह जो भी है, ईमेल वगैरह, हाँ आपके शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ना देखिए इसमें क्या होता है कि कई बार कैंडिडेट ऐसे छूट जाते हैं। कई बार क्या होता है मेल आपने कितनी कैंडिडेट इसमें होंगे जो कि प्रॉपर मेल को फोकस करते होंगे, प्रॉपर मेल को डेली चेक करते हैं। तो करीब जो हम बात करें कि जो भी एक्टिव कैंडिडेट होते हैं करीब एट्टी परसेंट, सॉरी अगर हम बात करें कि सिक्सटी परसेंट कैंडिडेट ही मेल को प्रॉपर अच्छे से चेक करते हैं, कोई भी मैसेज को इग्नोर नहीं करते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं। बाकी जो हम बात करें ना फोर्टी परसेंट स्टूडेंट वो ऐसे ही इग्नोर करते हैं, वो मेल वगैरह तो कभी खोलते भी नहीं होंगे। तो ऐसा है। तो बहुत सारे कैंडिडेट को क्या एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि बहुत बार क्या होता है आपकी पता चला शॉर्ट लिस्टेड के मैसेज आ भी गया है, आपने ध्यान ही नहीं दिया, जिस डेट में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना था उस डेट से आप चूक गए। तो कई बार ये इन सिक्सटी परसेंट वाले लड़कों में भी ऐसे हो देखने के लिए मिलते हैं।
तो वहाँ पे क्या होगा कि जैसे ही आप कोई फॉर्म भरते हैं तो जिसमें आपकी वेबसाइट के माध्यम से एडमिट कार्ड नहीं दे रहा है, आपको ईमेल के माध्यम से अगर एडमिट कार्ड या कॉल लेटर वगैरह आपका इशू हो रहा है या पब्लिश हो रहा है तो वहाँ पे आपको मेल पे प्रॉपर ध्यान देनी चाहिए। अगर आप मेल पे ध्यान नहीं देते हैं तो पता चलता है कि आने के बाद भी आपका छूट गया। उसके बाद मिनिमम एज की बात करें तो आपका इसमें फोर्टीन ईयर्स मांगी गई है। और अगर हाँ अगर आप इसमें सॉरी अगर आप इसमें अगर ग्रेजुएशन कर चुके हैं आप कैंडिडेट तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट हो चुका है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। मिनिमम आपकी फोर्टीन ईयर्स है। इस, उसके बाद हम आगे बात करें। आगे selection candidate are entitled stipend as per provisional तो कह रहे कि सिलेक्शन कैंडिडेट को आपको जो है स्टाइपेंड प्रोवाइड करेगी अप्रेंटिसशिप एक्ट अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग जो भी सैलरी वहाँ पे आपको टी ए डी ए वगैरह ये सब नहीं मिलेगी। बाकी बात तो जो नियम होते हैं अप्रेंटिसशिप के रिगार्डिंग वो ही आपको फुलफिल करना होगा, बाकी कुछ नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो फटाफट इसको अप्लाई कर देंगे। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए वैकेंसीज़ के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिए होंगे अब तक। तो चले मिलते हैं किसी नए वीडियो में।